अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज छोटी सी भूख के लिए एक बहुत ही बढ़िया सा स्नैक शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ। तो आज हम बनाएंगे Kanda Poha, जो कि महाराष्ट्रियन स्पेशल है। तो मैंने यहाँ पर poha लिया है, इसे वॉश करके ना एक्स्ट्रा पानी छन्नी की हेल्प से ड्रेन कर दिया है। आधा किलो poha लिया है। तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे चार टेबल स्पून ऑयल मैंने डाल दिया था कढ़ाई में गर्म होने के लिए। ऑयल जैसे गर्म होता है तो फ्लेम को मैंने लो कर दिया था और इसमें हमने ऐड किया है एक कप के करीब peanuts, मतलब कि मूंगफली। तो एक कप मैंने मूंगफली लिया है। मूंगफली की क्वांटिटी को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे हमें हल्का सा भून लेना है। देखिए इसका कच्चापन निकलने तक हमें इसे भून लेना है, ज़्यादा भी ओवर कुक नहीं करना है, जलाना नहीं है। तो इस तो देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई से मैंने मूंगफली को निकाल दिया है। सेम वही कढ़ाई है और वही ऑयल है, उसमें हम ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून के करीब ज़ीरा, वन टेबल स्पून ही हम ऐड कर देंगे राई। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को मैंने कट करके रख दिया है पहले से ही। तीन से चार हरी मिर्च ली थी। हरी मिर्च की क्वांटिटी को भी ना आप अपने मर्ज़ी के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर वन टीस्पून के करीब। अच्छे से सब चीज़ों को हमें मिक्स करना है, फ्लेम को लो रखना है। और क्योंकि इसे कहा जाता है Kanda Poha ना, तो इसमें kanda डालेंगे ढेर सारा, मतलब कि तीन मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने इस तरीके से कट करके ऐड कर दिया है। देखिए जितना kanda डालेंगे उतना बढ़िया टेस्ट आता है। तो kanda डालने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है। अच्छे से सब चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और ये जो प्याज हमने डाली है ना, उसका कच्चापन हल्का सा निकलने तक ना हमें इसे अच्छे से भून लेना है। बहुत ज़्यादा भी इसे पकाना नहीं है, हल्का सा सौटे करना है। देखिए इस तरीके से सॉफ्ट हल्की सी हो जाए उस स्टेज पर आने के बाद फ्लेम को हम कर देंगे बंद। और जो साइड में हमने poha रखा था ना भिगो कर, मतलब ड्रेन करके पानी ड्रेन कर दिया है इसका, तो उसमें हम ऐड कर देंगे ये सब मसाले को जो हमने बनाया है अभी। अब सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से। इसके लिए ना ये जो बर्तन है ना poha का, वो थोड़ा बड़ा ही लेना है। तो देखिए सब चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे स्टेज पर आने के बाद नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। मैंने वन टेबल स्पून के करीब डाला है। अब इसमें मूंगफली जो फ्राई करके रखी थी ना, वो ऐड कर देंगे। सब चीज़ों को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए सब चीज़ों में। अब यहाँ पर एक टिप्स मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। जब भी आप पोहे को भिगाएंगे ना, मतलब कि जब वॉश करोगे तो बहुत ज़्यादा भी पानी से वॉश नहीं करना है, हल्का सा वॉश करके पानी फटाफट से ड्राई करना है, ड्रेन कर देना है। मतलब ज़्यादा पानी इसमें रहेगा तो चिपचिपा सा poha बनेगा, जो कि बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है। तो देखिए कढ़ाई में मैंने सब पोहे को डाल दिया है। इसे कवर करके लो फ्लेम पर हम पकने के लिए छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट तक। तब तक स्टीम अच्छे से आ जाएगी। तो देखिए दस मिनट कंप्लीट हो चुके थे। अब पोहे को हम चेक करेंगे। देखिए तो poha तो बहुत ही अच्छे से बन चुका है, आप देख सकते हैं। एक बार स्पून से फिर से मिक्स करेंगे। अब इसे हम ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए फ्रेश कोरिएंडर, मतलब कि हरा धनिया जो होता है वो कट करके वॉश करके इसमें ऐड कर देंगे। तो ये डालना ज़रूरी है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे।
इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हरे धनिए को सब चीज़ों के साथ मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे फिर से कवर करके हम छोड़ देंगे दो से तीन मिनट तक। तो poha हमारा बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार सा गर्मा गर्म सा poha सर्व करने के लिए रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आप किसी को ये खाने के लिए दोगे तो इसके साथ नींबू ज़रूर देना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो देखा ना अपने फ्रेंड्स कितने कम समय में कम चीज़ों के साथ बिल्कुल आसान तरीके से हमने ये रेसिपी बनाई है। तो ज़रूर ट्राई करना। अगर video पसंद आते हैं तो please give me big thumbs up और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे मज़ेदार से वीडियोस मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई और आसान से रेसिपी या व्लॉग के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।